प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक यू आज हम आपको मास्क बनाना बताएंगे मास्क बनाने के लिए सबसे पहले हमने एट एट इंच दोनों तरफ से कपड़ा स्क्वायर शेप में लिया है कपड़े पे तीन तरफ से हम सिलाई लगाएंगे जहां मैंने मार्क किया है इस तरीके से यह तीन तरफ से सिलाई मैंने लगा लिया अब इसको सीधा कर लेंगे इसे अच्छे से करना है इसे कोनों को अच्छे से निकाल लेना है अब कपड़ पे जो ओपर साइड है इसको भी हम अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे इसे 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 भी सिलाई लगा लेनी है यह चारो तरफ सिलाई मैंने लगा लिया है इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे प्रेस करने के बाद इसे पतली पतली प्लेट्स टालेंगे यह अबाउट एक इंच की इस पर प्रेस करते रहेंगे कि अच्छे से बैठ जाए खुले ना अब इस पे एक लाइन हम दोनों तरफ से सिलाई लगा लेंगे कि प्रेस हमारी बैठ जाए अच्छे से यह देखिए सिलाई हमने दोनों साइट पर लगा लिया है अब इसमें इलैस्टिक का साइज हमने लिया है सिक्स इंच अब इसको साइट से यहां पर ऐसे सिलाई लगानी है और इस साइट में भी ऐसे लगानी है इसको बैक साइट से भी लगा सकते हैं पर फिर मास्क एक ही साइट से लगा सकेंगे इसलिए हलकी सी सिलाई खोल की इसको अंदर डालेंगे बस एक टाका खोलना है और इसके अंदर डालके इधर से इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और दूसरे साइड में भी ऐसे ही सिलाई करनी है मास्क है रेडी हो चुका है आप देखें मैंने लेस्टिक बीच से डाली है कि दोनों तरफ से इसको पहन सकें यह बहुत ही सॉफ्ट कपड़े का है बहुत ही आरामदे होता है और आप भी इसी तरीके से इसली तरीके से बना सकते हैं मास्क बना सकते हैं तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए सब्सक्राइब कीजिए लोगों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप मुसे सीखना चाहते हैं तो मुसे कॉंटेक्ट कीजिए थैंक्यू वीडियो देखने के लिए कि अवीडियो चाहते हैं?